This is All India Radio. नमस्कार। जिनसे हम आज मिलने आए हैं, सबसे पहले तो श्रोताओं को मैं ये बताना चाहूंगा कि वो एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकर हैं, रिसर्चर हैं और लेखिका भी हैं। और इतना ही नहीं, अगर कुछ एग्जाम्पल्स में उनको जो अवार्ड्स मिले हैं फ्रॉम टाइम टू टाइम, मैंने अपने सामने देख रहा हूं इस वक्त UN food and agriculture organisation और Indian association for the advancement of science ने उन्हें उनकी डॉक्यूमेंट्री फिल्म ग्लोबल वार्मिंग के लिए अवार्ड दिया हुआ है। इधर मैं देख रहा हूं कि 2014-15 के लिए इन्हें नेशनल लाडली मीडिया अवार्ड भी मिला है फॉर जेंडर सेंसिटिविटी। 1996 में इनको रजत कमल मिला है राष्ट्रीय पुरस्कार नॉन फीचर फिल्म सेक्शन में, और इनकी डॉक्यूमेंट्री का नाम था तत्व। उसके अलावा समय समय पर नॉर्थ इंडिया फिल्म्स एसोसिएशन की ओर से भी इनको पुरस्कृत किया जा चुका है। इनका नाम है, आप में से कई लोग जानते भी होंगे जो मीडिया से जुड़े हैं, सागरी छाबड़ा। सागरी, कार्यक्रम में स्वागत करते हुए बहुत खुशी हो रही है।
नमस्कार मनोज भाई, मैं बहुत आभार प्रकट करना चाहती हूँ आपको भी और ऑल इंडिया रेडियो को भी कि आप आए हैं और हमारा इतिहास आर्काइव के बारे में जानना चाहते हैं।
ये बताइए, 23 को तो नेताजी की जयंती है ही, आपका जो लंबा विस्तृत रिसर्च रहा है वो रहा है उन्हीं के एक अभिन्न अंग, उनके पूरे आजाद हिंद फौज का जो अभिन्न अंग थी Rani Jhansi Regiment, उसकी जो वीरांगनाएं थी उनके जीवन और कंट्रीब्यूशन पर आपने इतने साल रिसर्च किया है। हमारे श्रोता ये जरूर जानना चाहेंगे कि शुरुआत कैसे हुई।
उन्नीस सौ पचानवे पे, 1995, और जब मैंने तत्व फिल्म कंप्लीट किया तो मैंने सोचा कि मुझे अगली फिल्म बनानी चाहिए और हर किताब और फिल्म के लिए तो मैं खुद रिसर्च करती हूँ। और जब मैंने रिसर्च किया तो मैं हैरान हो गई कि औरतों के बारे में हमारे पास कोई विजुअल आर्काइव ही नहीं था। और मैं सब जगह गई, film division, national film archive, सब जगह मैंने मैंने रिसर्च किया, बहुत कम था। तो मैंने रिसर्च जब जारी की तो मैं एक ऐसी लेडी से मिली जिन्होंने लाहौर विमेंस जेल में चारपाई पे चारपाई लगाकर झंडा फहराया, सुभद्रा खोसला जी। और फिर मैंने उनसे पूछा कि और कौन थी आपके साथ, तो जो जीवित थी उस वक्त विजय चौहान जी, आ, सावित्री रामाकृष्ण जी, मैं उनके पास पहुंच गई और उन्होंने पूरा, पूरा वर्णन दिया। और फिर मैंने उनसे पूछा कि और उन, आपके साथ कौन थी जो चली गई हैं, तो उन्होंने पुष्पा गुजराल जी के बारे में बात की है, मेमू बाई, सत्यावती जी।
तो मुझे ये समझ आया कि हमने औरतों को हमेशा इग्नोर ही किया है। यानी कि जब हम ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट असेस करते हैं तो हम औरतों के जो योगदान है घर में या कहीं भी हम उसको अकाउंट में नहीं लेते। इसी तरीके से हमने औरतों को स्वतंत्रता संग्राम में उनका योगदान बिल्कुल बाईपास कर दिया है। इसलिए मैंने सोचा कि मुझे ये रिकॉर्डिंग ज़रूर करनी है किसी भी हालत में। और ये फिर ये आ, मैंने ये फ़िल्म बनाई असली आज़ादी जो दूरदर्शन ने दिखाई भी है नेशनल नेटवर्क पर 16 अगस्त को आई थिंक 2000 में। और इस विश्व में सब जगह गई है golden gate festival Oslo etcetera मैंने तब जब मैं ये फ़िल्म के का रिसर्च कर के लिए रिसर्च कर रही थी और शूटिंग कर रही थी तो मैं members of Rani of Jhansi regiment से मिली जो Netaji सुभाष चंद्र जी का संकल्प था। अब ये भी सोचिए कि 1940s में उन्होंने ये निर्णय लिया कि हम एक ऑल वुमेन्स रेजिमेंट विंग बनाएँगे और इन औरतों को मिलिट्री ट्रेनिंग मिली बाकायदा। तो मैंने जब उन इनके बयान लिए तो मुझे ये भी हैरानगी हो गई कि ये जो औरतें जो जो मलेशिया उस टाइम मलया और सिंगापुर कह, मलया कहा जाता था अब मलेशिया और सिंगापुर है। जो मलेशिया सिंगापुर थाईलैंड और बर्मा यानी कि म्यांमार से थी वो उनको they never had a reunion वो भी अनरिकग्नाइज थी। तो मैंने सोचा इनके बयान लेने चाहिए। तो जब मैंने ये रिसर्च किया तो मैं इतनी प्रेरित हो गई कि ये जीवन का मकसद बन गया। मैंने सोचा कि मुझे किसी भी हालत में वहाँ पहुँच के उनके बयान लेने हैं क्योंकि नो वन लिव्स फॉर एवर और फिर बाद में हमें ये बताया जाएगा कि ये हुआ ही नहीं, ये हकीकत है ही नहीं। तो फिर मुझे एशिया फेलोशिप मिला और मैं एशिया फेलोशिप के हेल्प के साथ मैं मलेशिया पहुँची। वहाँ मैंने मिली जानकी थेवर से। लक्ष्मी स्वामीनाथन सहगल ने तो स्थापना की थी रानी ऑफ़ झांसी रेजिमेंट। घर घर गई और पेरेंट्स को कन्विंस किया कि अपनी बेटी को दीजिए। ठीक है वो बहुत बड़ी चीज़ है। जब विश्व युद्ध शुरू हुआ तो घायल जवान आ रहे थे तो लक्ष्मी स्वामीनाथन उस वक्त उनका नाम लक्ष्मी स्वामीनाथन था बाद में लक्ष्मी सहगल बना। तो उनको नेताजी ने मेमियो भेज दिया अपर बर्मा जहाँ हॉस्पिटल था क्योंकि वो डॉक्टर थी। और दूसरी जो कमांडर बनी वो थी जानकी थेवर। और जानकी थेवर के बयान तो वो वो एक, एक घोड़े पर वो रेड क्रॉस हॉस्पिटल पहुँचती थी वहाँ ब्रिटिशर्स ने बॉम्ब किया हॉस्पिटल को। और घायल जवानों को एक बर्निंग बिल्डिंग से निकालना अपनी जान को हथेली पे रखना है। और ये सब मैंने उनके मेमोर्स लिए मैंने उनके जो उनकी पुरानी फ़ोटो फ़ोटो और नई फ़ोटोज़ तो हमेशा मैं हर व्यक्ति की खींचती ही हूँ। और जब रिकॉर्डिंग लेते हैं तो उन्होंने मेरे को काफ़ी और रानियों के साथ संपर्क दिलवाया। तो मैं ऐसे औरतों को मिली, अंजलि, सुपाया, मीनाक्षी, और मैंने उनसे पूछा कि आप कैसे मतलब घर के बाहर निकल गई। और एक और मैंने पूछा जब मैं कनु स्वामी से मिली प्राय में, तो मैंने कहा but you have never set foot on India, so आपके अंदर इतनी देशभक्ति या पेट्रियाटिज्म की भावना कहाँ से आई? आपका जन्म तो यहाँ हुआ है।
हम्म।
तो उनको वो बहुत क्रोधित हो गए, उनको गुस्सा चढ़ गया।
हम्म।
उन्होंने कहा it's a funny question to ask an Indian, once an Indian always an Indian. एक बारी आप इंडियन हो तो आप हमेशा इंडियन ही रहेंगे, जहां भी रहें।
जहां भी रहें।
तो मीनाक्षी जो उनके हस्बैंड भी आए नहीं, वो रानी ऑफ झांसी रेजिमेंट, रसमा भोपालन, तो ये देशभक्ति की भावना कहाँ से आई? तो उन्होंने कहा उस वक्त माहौल ऐसे था कि नेताजी आए और वो ऐसे वो, वो उन्होंने वो कहते थे मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। और ये औरतें खून देने को तैयार थी। और वो औरतें मतलब उन्होंने उनका ट्रेनिंग हुआ सिंगापुर में, वो बर्मा पहुंची और जब युद्ध उनके खिलाफ गया और ये डिसीजन लिया गया कि कि शायद ये डिस्बैंड किया जाए, तो गौरी सेन के ये बयान है, गौरी भट्टाचार्य सेन, उन्होंने कहा कि रानी ऑफ झांसी रेजिमेंट की लड़कियों ने एक पिटिशन लिखा अपने खून में और उनको ये कहा कि गौरी भट्टाचार्य को कि तुम जाओ और नेताजी को दो खुद कि हमको फ्रंट में लड़ना है। और वो वो एक नेताजी एक गराज में बैठे थे जो कैमोफ्लाज था, और वहां गई और उन्होंने कहा कि हमें भी फ्रंट में जाना है। तो अब निर्णय लिया गया कि रानी ऑफ झांसी रेजिमेंट को डिसबैंड करना है, उनको वापस सेफली। नेताजी ने कहा कि जब मैंने शपथ ली है कि आपको, आपके पेरेंट्स को कि मैं आपको सही सलामत वापस लौटाऊंगा, तो मुझे ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो जब उनको बोला गया कि आपको हवाई जहाज से यहाँ से इवैक्यूएट करेंगे, तो उन्होंने रिफ्यूज किया। उन्होंने कहा मैं इनके साथ चलूंगा। और उनसे पूछा गया कि तुम चलने को तैयार है? उन्होंने कहा हाँ। 21 दिन के लिए ये लोग दो टोलियों में बंटे गए। एक टोली में जानकी थेवर और Netaji subhashchandrabose जो INA के कमांडर हैं, दूसरी टोली में जानकी बाई जो सेराम्बान की थी मलेशिया की। और मैंने सबसे इंटरव्यू किया है जो जीवित थी। मैं मलेशिया पहुंची 2004 में, और उनके बयान, मतलब जानकी थेवर के जो जो मार्च था, जब बारिश होती है, जब लो लाइंग फ्लाइंग एयरप्लेन्स ने ग्रेनेड पे फेंका, दो रानीज के ऊपर, उसके ऊपर वो ग्रेनेड लगी, उनको गहरी चोट हुई और वो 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 उनकी मृत्यु हुई। एंड उनको वहाँ बेरी करना पड़ा। मतलब इन लोगों ने इतना योगदान अपना दिया है स्वतंत्रता संग्राम में और इन इनको कुछ रिकग्निशन नहीं मिला है। वो चिट्ठियाँ ही लिखती रही। तो मैंने सोचा कि ये प्रेरणा की स्रोत है, ये हमारी हिस्ट्री है और हिस्टोरियंस और आर्काइविस्ट वो डॉक्यूमेंट्स को पढ़ के हिस्ट्री क्रिएट करते हैं। बट हिस्ट्री के काफी फुट सोल्जर्स होते हैं जो बहुत कुछ करते हैं और कोई उनको उनको रिकॉग्नाइज नहीं करता।
बहुत अच्छी बात कही आपने। मैं बस बीच में यूँ आना चाहता हूँ कि जैसे आपने इन महिला वीरांगनाओं की बातें बताई, इतनी अनमोल बातें बताई, वैसा ही अब हम, आपने कहा कि फुट सोल्जर इतिहास के, तो एज अ फुट सोल्जर जो आपके प्रयास रहे हैं इस पूरे विवरण का डॉक्यूमेंटेशन, विधिवत डॉक्यूमेंटेशन करने में, उसके बारे में हमारे लिसनर्स को बताइए।
आ, अच्छा आ, मनोज जी, मैं ये कह लूँ कि मैंने औरतों के बयान तो ज़रूर किए हैं क्योंकि वो बिल्कुल अनरिकॉर्डेड थे या अंडर रिकॉर्डेड, बट मैंने मलेशिया जाके इंडियन नेशनल आर्मी के मेन को भी रिकॉर्ड किया है। मैंने गांधीनाथन जी जिन जो टोक्यो कैडेट थे, बहुत कम लोग जानते हैं कि नेताजी ने ये संकल्प किया था कि जब ब्रिटिश आर्मी भागेगी तो फिर हमें आर्मी चलाने के लिए ऑफिसर्स चाहिए, तो उन्होंने 21 यंग बॉयज को हैंड पिक करके टोक्यो भेजा था। उन उनको टोक्यो कैडेट्स के नाम से बुलाया जाता। तो गांधीनाथन के जी के भी बयान हैं और किस तरीके से जब विश्व युद्ध, they lost the war, then how they were arrested, how वो हांगकांग में कैसे वो शिप द्वारा यहाँ आए बिना खाना खाने के, अब्यूज ले सुनते सुनते, और उनको भारत में कुछ नहीं मिला तो वो मलेशिया लौट के आ, उन्होंने नौकरी ढूंढी वहाँ। तो थाईलैंड में मैं बालक सेना के लोगों से मिली, किशनलाल मट्ठा सचदेवा और आ, आ, कुकरेजा साहब से। तो ये बहुत छोटे थे उस वक्त, तो बालक सेना में उनकी ट्रेनिंग होती थी। सिंगापुर में भाग्य लक्ष्मी डेवीज, उनकी स्टेप मदर ने ये डिसाइड किया कि उनकी शादी होनी चाहिए और in her own words she said it's better to die for a cause than to get married to a man I may not like. तो वो उन्होंने रानी और झांसी रेजिमेंट ज्वाइन किया। और बर्मा में, जिसको हम अब म्यांमार कहते हैं, वहाँ मैं पहुँची तो मैं ऐसे लोगों से मिली जैसे पेरुमल जी और डेविड जी। INA में उन्होंने ज़रूर काम किया पर वो स्टेटलेस थे, उनके पास सिटीजनशिप नहीं है, ना इंडिया की ना म्यांमार की, और उनके बच्चे और ग्रैंड चिल्ड्रन भी स्टेटलेस है। तो मैं ये कहती हूँ कि जब तक हम अपने लोगों को रिकग्नाइज नहीं करेंगे, उनको पेंशन नहीं देंगे, उनको सम्मान की दृष्टि से नहीं देंगे, तो फिर ये तो गलत बात हुई। तो मेमियो में मैं डी आर शर्मा जी से मिली और वो रोने लग गए He was weeping, tears were falling down his cheek and he said कि uh, मैंने स्वतंत्रता संग्राम में लड़ाई ज़रूर की, was part of the Swaraj Young Training Institute. ऐसे नाम तो हम जानते भी नहीं थे। और he says, but nobody has come from India to meet me, you are the first person after sixty years. And मैंने उनके पैर छुए, मैंने कहा कि uh, अगर आप नहीं होते तो मैं स्वतंत्र भारत में जन्म कैसे लेती, स्वतंत्र भारत में चलती कैसे, मैं यहाँ हूँ क्योंकि आपने हमारी आज़ादी के लिए लड़ाई की। तो मैं हर स्वतंत्रता सेनानी के पैर छूती थी और स्वतंत्र भारत की तरफ से, अपनी पीढ़ी की तरफ से मैंने शुक्रिया अदा की। अब आप कह रहे हो कि क्या है इन रिकॉर्डिंग्स में? uh, एक तो ये भारत की पहली और perhaps only, I am not sure if it's only, but it's in sixteen M M film, video, audio, जैसे आप ऑडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, फोटोज हर व्यक्ति के मैंने नए खींचे हैं, जितने ओल्ड फोटोज मैं कलेक्ट कर सकती थी मैंने किए, और डॉक्यूमेंट्स मैंने बहुत कलेक्ट किए हैं। तो अब इन सबको मैं डिजिटाइज करना चाहती हूँ और अपने लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ, क्योंकि ये ये अमानत है अपनी स्वतंत्रता संग्राम की। ये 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 मैं आप शेयर करना चाहती हूँ कि भावी पीढ़ी जाने, आज की पीढ़ी और भावी पीढ़ी जाने कि स्वतंत्रता संग्राम में कितने लोगों का योगदान रहा और कितने अलग तरीके से भारत में ज़रूर गांधी जी ने औरतों को बाहर, अपनी चार दीवारी से बाहर वो लाए, प्रेरित किया, खादी पहन के भी प्रेरित किया कि अगर आप खादी बुनोगे या या पहनोगे तो आप स्वतंत्रता संग्राम में शामिल हो। और गांधीवाद की विचारधारा अवश्य अहिंसा और सत्याग्रह है, ये उनकी नीति है और बहुत लोगों ने अपनाया है और ये it's a living culture, it still exist today. पर यह भी सत्य है कि भारत की आज़ादी की लड़ाई रेवोल्यूशनरी भी रही है और बाहर Netaji subhashchandrabose के नेतृत्व में INA और रानी ऑफ झांसी रेजिमेंट का बहुत बड़ा योगदान रहा है जो अनरिकग्नाइज रहा है। और बर्मा में मैं लता भारद्वाज को मिली, उनके भाई गौतम भारद्वाज नेताजी के एड थे और वो लता लता जी वो ब्रॉडकास्ट करती थी, वो हिंदी भी जानती थी, अंग्रेजी भी जानती थी और वो ब्रिटिशर्स को क्या क्या सुनाती थी। और और एक चीज ये भी हमें याद रखनी चाहिए कि नेताजी वो supported by the Axis powers, तो उन्होंने वो युद्ध लूज किया तो ब्रिटिशर्स ने रीऑक्यूपाई किया मलया और बर्मा को, तो इन लोगों ने अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब डिस्ट्रॉय किए और उनको इनकी इंटेरोगेशन हुई, हर रानी की इंटेरोगेशन हुई है, वो they were put under house arrest, the men were bypass for promotions like Kannusamy and Somasundaram, all the Ranis, ये सब हाउस अरेस्ट में थी। तो उस वक्त आप सोचिए इतनी यंग लड़कियाँ हैं और जिस साइड पे आप हैं वो हार गया है और आ, वो जो सोल्जर्स आके आपको इंटेरोगेट कर रहे हैं, तभी भी किसी भी रानी ने ब्रेक डाउन नहीं किया। उन्होंने वो उनसे पूछते थे कि नेताजी कहाँ हैं, और ममता ने कहा कि अगर मुझे पता भी होता तो मैं बताती तुम्हें। तो ये सब बहुत बड़ी बहादुरी का काम है।
आपने इतने इतना मार्मिक विवरण दिया रानी ऑफ झांसी रेजिमेंट की महिला वीरांगनाओं का। ये किताब हम अपने सामने देख रहे हैं, इन सर्च ऑफ फ्रीडम। हम चाहते हैं आप नटशेल में इस किताब के एसेंस के बारे में भी हमारे श्रोताओं को बताइए।
अब you know बहुत मुश्किल होता है क्योंकि एक एसेंस बताना, तत्व देना, क्योंकि उन्नीस सौ पचानवे में काम शुरू हुआ है और अभी भी लागू है, तो ये सत्ताईस साल के का काम है। पर एक तो यहाँ इंडिया में तो मैंने जो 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 औरतें थी उनसे उन, उनके बयान लिए हैं, but Malaysia, Singapore, Thailand and Burma में मैंने रानी ऑफ झांसी रेजिमेंट ज़रूर उनके ओरल टेस्टिमनीज रिकॉर्ड किए हैं। पर जैसे मैंने कहा, मैंने टोक्यो कैडेट्स के भी किए, मैंने INA के भी किए, बालक सेना का भी किया। तो मतलब different strands, different ways of the contributing to the freedom movement. और हर uh, आप देखेंगे किताब में कि uh, कितने सारे फोटोज हैं, जैसे यहाँ वीर बालाबेन नगरवाड़िया है। ये uh, जब बापू ने दांडी मार्च लॉन्च किया 1930 में अप्रैल में, तो उन्होंने ये तय किया था कि औरतें नहीं आएंगी क्योंकि शंका थी कि हिंसा होगा ब्रिटिश आर्मी की तरफ से। पर पूरी रात प्रार्थना और भजन थी, तो वीरबाला बेन नगरवाड़िया वहां थी। और जब गांधी जी ने शपथ ली कि जब तक स्वराज नहीं मिलेगी तो मैं वापस नहीं आऊंगा, तो वो वहां थी और वो वहां से एलिस ब्रिज तक चली। तो उनके बयान बहुत बहुत मतलब बहुमूल्य है बहुत। ये है मानवती आर्या, उन्होंने नेताजी के साथ काम किया बर्मा में। ये है राजकुमारी गुप्ता, जो वो कहती हैं कि ऊपर से मैं गांधीवाद थी, नीचे से क्रांतिवाद, ऊपर से खादी पहन के नीचे रिवॉल्वर पिस्तल लेके ये चंद्रशेखर आजाद के ग्रुप में को देती थी। और चार बारी ये जेल गई हैं। और जब ये जेल गई तो उनके सास ससुर ने ये स्थापित किया कि उनको घर से बाहर निकाल दिया और उन्होंने कहा कि हमारा आपके साथ कोई लेन देन नहीं है। पर ये और इनके हस्बैंड थे, ये स्वतंत्रता संग्राम में शामिल थे। तो ये है लक्ष्मी स्वामीनाथन सहगल, जो जैसे आप जानते हैं जो कमांडर रहे रही हैं रानी ऑफ झांसी रेजिमेंट की, और इन्होंने सबको रिक्रूट किया घर घर जाके।
आ, ये है गांधीनाथन जो टोक्यो कैडेट थे। और जब रेस्ट हुए हैं तो उनको शिप में हांगकांग में रखा गया जेल में, फिर वो चेन्नई पहुंचे हाँ। और उनको कोई जॉब नहीं मिला। और उनको उनका ये जो ड्रीम था कि वो इंडियन मिलिट्री एकेडमी में ज्वाइन करेंगे और भारत को सर्व करेंगे, वहां भी उनको नहीं लिया गया, तो उनको मलेशिया वापस जाना पड़ा। और ये है दो सिस्टर्स, ये तीन सिस्टर्स थी जिन्होंने रानी ऑफ झांसी रेजिमेंट को ज्वाइन किया। यह है धनालक्ष्मी सुपाया और ये है अंजलि सुपाया, तीन सिस्टर्स थी। तो मैंने कहा कि कैसे आपके पिताजी ने कैसे सहमति दी? तो उन्होंने कहा कि एक लेडी थी, वो रोज जाती थी, बताती थी कि अगर हम कुछ नहीं करेंगे तो भाई भारत को आज़ादी कैसे मिलेगी, और ये बेटर है कि ये एक रेजिमेंट में हो, उनको ट्रेनिंग मिलेगी, वो वहाँ सेफर होंगी घर में रह के। ये नेताजी का ये भी संकल्प था कि जो मर्द हैं ब्रिटिश इंडियन आर्मी में उनको भी थोड़ा सा शेम किया जाए कि तुम ब्रिटिशर्स को सर्व कर रहे हो और औरतें हैं जो अपने जान कुर्बान देने को तैयार हैं। तो इसलिए ये है मीनाक्षी जी जो हाउसवाइफ थी, उनके और हस्बैंड ने दोनों, ये रानी थी, रानी ऑफ झांसी रेजिमेंट की सदस्य थी, उनके हस्बैंड INA थे। रसमा भूपालन कुआलालंपुर की। ये है लेफ्टिनेंट कर्नल दास। ये इन्होंने ये कहा कि जापानीज बड़े फ्रेंडली थे, वो अंदर बाहर मतलब रेस्ट में थे पर वो अंदर बाहर जा रहे थे जैसे वो चाहें। और जब नेताजी आए तो उनका उनका काम ये था कि उनको एक उनका कमरा रेडी करना। तो जब नेताजी आए तो उन्होंने उनको बुलाया, उन्होंने कहा तुमने मेरा कमरा ये तैयार किया है? तो उन्होंने कहा हाँ सर, ये ऐसा लग्जरियस रूम में तो मैं नहीं रहूंगा, जब हमारे जवान अपनी जान दे रहे हैं तो मैं ऐसे लग्जरियस रूम में कैसे बैठूं? तो उन्होंने कहा ऐसे मत करना।
सागरी, आपकी किताब इन सर्च ऑफ फ्रीडम की बात चल रही है, तो क्या हम ये समझें कि जो पूरी किताब में जो मैटर है आपका, जो राइटअप है पूरा का पूरा, वो क्या आपकी पूरी रिसर्च को दर्शाता है जितनी आपने इतने सालों में की है?
नहीं, क्योंकि ये किताब जो थी वो मतलब मैंने लिखी थी तो 2008 में, पब्लिशर्स बैठते रहते हैं, पता नहीं क्या करते हैं, तो वो 2015 में निकली।
हम्म, हम्म, हम्म।
हाँ, और अब 2023 में तो हमने और भी रिकॉर्डिंग्स की हैं। तो अब मैं चाहती हूँ कि हम एग्जीबिशन करें और शायद ऑनलाइन म्यूजियम करें, और इसके लिए हम एक छो, छोटा सा स्पेस चाहते हैं और थोड़ा सा सपोर्ट अगर हमें मिल जाए तो हम लोगों के साथ शेयर करेंगे।
तो बाद का जो रिसर्च है आपका इस किताब के बाद, जो जो चीजें आपको पता लगी आपके शोध के दौरान, तो क्या उनको भी रिटन फॉर्म में लाने का कोई प्लान है?
रिटर्न फॉर्म में भी है, वीडियो फॉर्म में भी है। जो वीडियो रिकॉर्डिंग्स हैं वो भी मैंने अपलोड कर दी हैं कुछ। त्रिलोचन सिंह जी हैं जिन्होंने बा, बादशाह खान के साथ काम किया पेशावर में। एक लेडी थी सरिता रानी मुदगल जी, वो भी उनके साथ ही जेल के अंदर उन्होंने झंडा फहराया था लाहौर में। और ये सब नाइन्टीज़ में पहुंच गए हैं, लोग तो अब चले ही गए। तो बस ये मुझे लगता है कि ये मेरा बहुत ज़िंदगी का बहुत बड़ा सौभाग्य है कि मैं ऐसे लोगों से मिली। और जब मैं वॉशिंगटन स्टेट यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी तो मेरे प्रोफेसर्स कहते थे कि तुम यहाँ ही रह जाओ, तुम्हारे पास सोशल सिक्योरिटी नंबर है, तुम यहाँ पढ़ा भी रही हो और पढ़ भी रही हो, तो तुम यहाँ रह जाओ। और मैंने कहा कि नहीं, मुझे भारत लौटना है। उस वक्त मेरे पास शब्द नहीं थे और मेरे पास एक्सपीरियंस भी नहीं थे था कि मैं क्या क्या करना चाहती हूँ। मुझे लगता है कि इन लोगों को मिलके मेरे ज़िंदगी का मकसद जो है मिल गया कि मैं ऐसे लोगों को मिली और उनके बयान लिए और अब मैं इनके बयान शेयर करना चाहती हूँ। हमारा इतिहास archive is to be shared with the people of India and with the world.
Sagari Chhabra, आपने आकाशवाणी के लिए समय निकाला, इतनी बातें बताई हमारी ही धरोहर को लेके, हमारे आज़ादी की लड़ाई के जो अलग-अलग पहलू हैं उनके बारे में इतनी चीज़ें बताई और ख़ास तौर से महिलाओं का जो योगदान आपने रेखांकित किया है इस वार्तालाप में, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
मेरे पास शब्द नहीं है, बट मैं ऑल इंडिया रेडियो और आपके आभारी हूँ क्योंकि आप आए हैं और आप ये काम आगे ले जाएंगे। Thank you so much.